Hello friends, Beenam's Official में आपका स्वागत है। आज हम चने का कबाब बनाएँगे। उसके लिए एक कप स्प्राउट चना ले लिए हैं, जमा हुआ। और इसमें हम डालेंगे थोड़े से लहसुन, अदरक के टुकड़े, दो से तीन हरी मिर्च, एक चम्मच धनिया, खड़ा धनिया यूज़ कर रहे हैं हम इसमें, आधा कप पानी, एक चम्मच जीरा, हल्दी हाफ चम्मच, नमक थोड़ा सा। सारे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और मसाले डाल के हम इसको कुक कर लेंगे। दो से तीन सीटी आने देंगे। उसके बाद उबल चुका है हमारा चना, इसको छान लेंगे। इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो रिमूव करके ठंडा कर लेंगे पहले, फिर इसको ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। इसको हम दरदरा ही पीसेंगे, बहुत बारीक नहीं करना है हमें। हमारा चना एकदम स्प्राउट था, इसलिए वो बहुत ही हेल्दी प्रोटीन रिच हमारी ये रेसिपी बन के तैयार होगी। और इसमें बहुत ही लेस अमाउंट में हम ऑयल डालेंगे। सारे बैटर को एक बाउल में निकाल लेंगे। इसमें आधा चम्मच हम बेसन ऐड कर लेंगे। एक कटोरी भर के हरी धनिया की पत्तियाँ धुल के काट लिए थे, उसको यूज़ कर रहे हैं। एक नींबू का रस, थोड़ा सा नमक अभी ऐड कर रहे हैं और उबालते समय भी हम थोड़ा नमक डाले थे, इसलिए बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अगर बैटर बहुत ज़्यादा सूखा लगे तो उसमें एक दो चम्मच पानी डाल के अच्छे से इसका बैटर बना लेना चाहिए, क्योंकि कबाब हमारा बनाते समय खुले नहीं, इसलिए हम थोड़ा सा पानी चाहें तो ऐड कर लेंगे अगर ज़्यादा सूखा हो तो। देखिए ऐसे बाइंड कर लेंगे, फिर इसको कबाब का शेप दे लेंगे अच्छे से हाथ से। अगर आपको हाथ से करने में दिक्कत हो तो आपके पास कुछ भी राउंड शेप में हो तो उसमें डाल के इसको अच्छा शेप दे सकते हैं। हम तवा को, पैन को ग्रीस कर लिए हैं। ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे, न डीप फ्राई नहीं करना है हमको।
सारे कबाब बन के तैयार हो गए हैं, अब हम इनको सेक लेंगे। हल्का तेल हम डाले हैं पैन में। उलट पुलट के दोनों साइड से इनको हम सेक लेंगे इसमें। फ्लेम को मीडियम रखे हुए हैं, ना बहुत तेज़, ना बहुत धीमा। देखने में हमारा कबाब कितना अच्छा लग रहा है, उतना ही हेल्दी और tasty बन के तैयार होगा। इस रेसिपी को आप चाहें तो बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकती हैं, या फिर कोई भी पार्टी हो तो उसका स्टार्टअप के रूप में, स्टार्टअप के रूप में भी यूज़ कर सकती हैं। पहले से इसको आप बना के रख सकती हैं और फिर तुरंत गरम गरम इसको सेक के आप यूज़ कर सकती हैं। ऑफिस वगैरह में किसी को देना हो उसमें भी दे सकती हैं इसको टिफ़िन में। बच्चे तो इसे बहुत ही पसंद करेंगे। और चना की ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी बन के तैयार होगी। ऐसे तो बच्चे खाते नहीं हैं, पर किसी डिश के रूप में हेल्थ के लिए हेल्दी चीज़ें खा लें तो ज़्यादा अच्छा होता है। देखिए, बहुत थोड़ा ही तेल डाले थे, पर तेल ये पूरा सोख कर लिया है हमारा कबाब। फिर दोनों साइड से उलट पुलट के सेक लेंगे। ऊपर से कुरकुरा, अंदर से सॉफ्ट बन के तैयार होती है रेसिपी और खाने में उतनी ही ज़्यादा tasty होती है। देखिए कितना अच्छे से सिक गया है। हम सर्व कर लेते हैं सारे कबाब को अपने। इसको आप किसी भी चटनी, हरी चटनी, सॉस, किसी भी चीज़ से इंजॉय कर सकती हैं। अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी रेसिपी को लाइक कीजिएगा और बताइएगा कैसी लगी ये रेसिपी आपको और आप इसे कैसे बनाते हैं ये भी बताइएगा। और अगला इसके बाद आप किस चीज़ के कबाब बनाना पसंद करेंगे वो बताइए तो हम आगे वही रेसिपी बना के लेके आएँगे आपके लिए। अब हमारा कबाब बिल्कुल खाने के लिए रेडी है। आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए इसको। देखिए अंदर से कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। बहुत सारी धनिया की पत्तियाँ हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं, इसमें हम इसीलिए बहुत ज़्यादा पत्तियों को यूज़ किए हैं। Thank you for watching.